So welcome to ShuklaStudyPoint, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे B.A.1st year Hindi Sahitya paper 1 के 14 ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक पर जिनसे लगातार पिछले 5 साल के अगर प्रश्न पत्र को हम उठा करके देखेंगे तो यहीं से लगभग प्रश्न पूछे गए हैं। अब मेरे प्यारे दोस्तों यह प्रश्न उठता है कि सर यह आखिरकार किस यूनिवर्सिटी के लिए आप बता रहे हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप किसी भी यूनिवर्सिटी से संबंध रखते हो, आपकी, आपका परीक्षा पैटर्न कोई भी हो, चाहे वह, अ, लिखित फॉर्म वाला हो या फिर आपका ऑब्जेक्टिव हो, मतलब कि आपका ओ, ओ एम आर पैटर्न पर परीक्षा आधारित हो, किसी भी पर, पर, प्रकार की परीक्षा हो, कोई भी यूनिवर्सिटी से आप संबंध रखते हो, अगर आपकी परीक्षा में पेपर 1 का नाम madhyakaalin hindi kavy है या फिर मेरे प्यारे दोस्तों अगर आदिकालीन एवं मध्य का या प्राचीन या प्राचीन एवं madhyakaalin hindi kavy आपके प्रश्न पत्र का नाम है, तो बड़े ही आसानी से यह लेक्चर आपका मार्गदर्शन करने वाला है और आपको लगभग 80% नंबर दिलाने वाला है। यह बात आप ध्यान रखेंगे, अगर लिखित परीक्षा है तो आपको 2-3 चार का-, कार्य एक्स्ट्रा करने पड़ेंगे। वो कौन से कार्य होंगे मेरे प्यारे दोस्तों, इसको भी मैं बताने का प्रयास करूंगा। अब मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर प्रश्न यह उठता है आपके मन में कि आखिरकार सर जी एक ही वीडियो के अंतर्गत आप ऑब्जेक्टिव कैसे बताएंगे और दीर्घ उत्तरीय या लघु उत्तरीय अति लघु उत्तरीय कैसे बताएंगे, तो वह चिंता आप मुझ पर छोड़ दीजिए, बस मुझे आप लोग सुनिए और बड़े ही आसानी से सारे मुद्दे को समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर हमने लिख रखा जितने भी टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट है उनसे मान लेते कबीर दास, मलिक मोहम्मद जायसी, सूरदास, तुलसीदास, बिहारी, घनानंद, केशवदास, भूषण, रहीम और इसी प्रकार से इन सभी से रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। आखिरकार जिनके, अ, जो है, अ, यूनिवर्सिटी में आपका, जिनके, अ, यूनिवर्सिटी में आपका आदिकाल है, तो आदिकाल से किस प्रकार के प्रश्न बनेंगे उसको भी बताने का प्रयास करेंगे। तो कुल मिलाकर के किसी भी यूनिवर्सिटी से आप संबंध रखते हो, बड़ी ही आसानी से यह 14 इंपॉर्टेंट टॉपिक आप पढ़ लेंगे तो आपके लगभग एग्जाम में लगभग यहीं से मेरे प्यारे दोस्तों 80% नंबर आ सकते हैं आपके। यह बात ध्यान रखेंगे तो बड़े ही आसानी से इस सभी वीडियोज़ में बताई गई चीज़ों पर ध्यान देंगे और बड़े ही अच्छी से इन, इन पर गहनता से अध्ययन करेंगे। ओके, ध्यान रखेंगे। चलिए बात करते हैं किस किस पर आपको पढ़ना है, किस मतलब कौन कौन से टॉपिक। बी.ए. प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र madhyakaalin hindi kavy, 14 इंपॉर्टेंट टॉपिक, महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, साथ ही साथ बहुविकल्पी एंड आपका रिटर्न अर्थात लिखित। अब मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर हमने 14 टॉपिक लिख रखा है, आइए चर्चा करते हैं कि को। पहला टॉपिक आपका है मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर कबीरदास। जी हाँ, हमने लिखा है यहाँ पर कबीरदास। तो सबसे पहले आपको भक्ति काल, आप हिंदी साहित्य के इतिहास को आपने नहीं पढ़ा तो एक दो लेक्चर हमारे चैनल पर हमने एक एक घंटे का डाल रखा है हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में। तो हिंदी साहित्य का इतिहास आप पढ़ लेंगे तो वहाँ पर आपको एक, अ, जो है एज मिलेगी, मतलब एक युग मिलेगा जिसका नाम है मेरे प्यारे दोस्तों हिंदी साहित्य में एक प्रकार से मैं अगर बताऊं अध्ययन की सुविधा के हिसाब से या फिर सामाजिक परिवेश को देखते हुए या फिर सामाजिक वातावरण या फिर चूंकि साहित्य जो होता है समाज का दर्पण होता है, तो समाज में जो घटनाएं घटित होती हैं उसके आधार पर हिंदी को हमने भी बांटा है। साथ ही साथ जो जनरली बांटा जाता है कि प्राचीन, मध्य और आधुनिक, इस काल के हिसाब से भी हमने बांटा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों अगर हम बात करें जैसे इतिहास को हमने बांटा, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और उसके बाद में आधुनिक इतिहास। इसी प्रकार से हिंदी को हम प्राचीन हिंदी का मतलब प्राचीन हिंदी और इसके अंदर मतलब प्राचीन युग, फिर मध्यकालीन युग और मध्यकालीन काल या प्राचीन काल, मध्यकालीन काल, मध्यकाल और उसके बाद में हम आधुनिक काल। तो प्राचीन काल, मध्यकाल और हम इसके बाद में आधुनिक काल के नाम से जानते हैं हिंदी को। अब प्राचीन काल में भी कई जो है आपके जो है ग्रह मिलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, विचारधाराएं मिलेंगी और उनके हिसाब से एक एक थोड़े थोड़े समय काल के लिए युग मिलेंगे। इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों मुख्य रूप से अगर बात करें हम तो आकर के भक्ति काल में जो है, सॉरी भक्ति काल बोल दिया हमने, मध्यकाल में आपके दो काल मिलते हैं, एक तो होता है उत्तर मध्यकाल और एक होता है पूरब मध्यकाल। तो दो काल आपको मिलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, पहला होगा पूरब मध्यकाल, दूसरा होगा उत्तर मध्यकाल। पूरब मध्यकाल वह काल होता है मेरे प्यारे दोस्तों, पूरब मध्यकाल वह काल होता है जिसको हम भक्ति काल के नाम से जानते हैं, और उत्तर मध्यकाल वह होता है मेरे प्यारे दोस्तों जिसको हम किसके नाम से जानते हैं, तो जिसको हम रीति काल के नाम से जानते हैं। तो रीति काल, भक्ति काल, ये सारे के सारे नाम कहीं ना कहीं पे आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने दिए हैं और उन्होंने सामाजिक परिवेश को समाज में जो चल रही या फिर वैज्ञानिकता के आधार पर एक प्रकार से हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का प्रयास किया, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने दिया है सारे नाम कि वीरगाथा काल, उन्होंने आदिकाल को वीरगाथा काल कहा, उत्तर मध्य पूरब मध्यकाल को उन्होंने भक्ति काल कहा, इसी प्रकार से उन्होंने जो है उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल के नाम से जाना। तो पूरब मध्यकाल, भक्ति काल। आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछेगा ऑब्जेक्टिव वालों कि उत्तर मध्यकाल को हम किस नाम से जानते हैं, अन्य किस नाम से जानते हैं, तो उत्तर मध्यकाल को आप रीति काल के नाम से और पूरब मध्यकाल को आप मेरे प्यारे दोस्तों भक्ति काल के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से आधुनिक काल में आप पढ़ते हैं भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों छायावाद युग, उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों छायावाद के बाद में आप पढ़ते हैं प्रगति, उसके बाद में प्रयोग पढ़ते हैं, उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों आप पढ़ते हैं जो है आप स्वतंत्रोत्तर कविता, उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों नई कविता, उसके बाद में सठोत्तरी कविता, उसके बाद में गज़ल, रुबाइयाँ इत्यादि पढ़ते हुए आगे बढ़ते रहते हैं। हालांकि वो सारे के सारे मुद्दे आपको नहीं पढ़ने हैं, पढ़ना बस केवल हिंदी साहित्य में आपको क्या पढ़ना है, उत्तर मध्यकाल और पूरब मध्यकाल, मतलब कि पूरब मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल, मतलब भक्ति काल और रीति काल के कवियों के बारे में आपको पढ़ना है। जनरली अधिकतर सिलेबस में आपके कबीरदास, मलिक मोहम्मद जायसी, सूरदास, तुलसीदास, बिहारी, घनानंद, केशवदास, भूषण और रहीम ये शामिल है, लेकिन किसी किसी में देव, मतिराम ये सब भी शामिल हैं। तो अगर जिसमें भी शामिल है उनकी जो विचारधाराएं जो होंगी उसको आप समझ लेंगे। हम बात करते हैं कबीरदास के बारे में। कबीरदास से कैसे प्रश्न पूछता है उसको समझ लेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि लास्ट तक अगर नहीं देखेंगे, वीडियो को बीच में स्किप करेंगे तो बिल्कुल भी वीडियो समझ में नहीं आएगी, क्योंकि हिंदी साहित्य और हिंदी साहित्य एक प्रकार से अपने आप में एक जटिल विषय है और इसको समझना अगर है तो आपको थोड़ा बहुत तो समय देना ही पड़ेगा। आइए बात करते हैं मेरे पास दोस्त चौदह इंपॉर्टेंट टॉपिक के अंतर्गत पहला टॉपिक आपका है कबीरदास। कबीरदास से प्रश्न कैसे बनेंगे, तो मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले आपको कबीरदास का जीवन परिचय पता होना चाहिए। आपको यह पता होना चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों कबीरदास का जो जन्म हुआ था वह कब हुआ था, तो आप बड़े ही आसानी से बताएंगे कि तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में कबीरदास का क्या हुआ था, कबीरदास का जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था, तो काशी में हुआ था मेरे प्यारे दोस्तों। इनके गुरु का क्या नाम था, तो यह भी कभी कभी जो है कबीरदास के गुरु के संबंधित नाम पूछा था इनका, तो फकीर शेख तकी इनका मुसलमानों के अनुसार इनके गुरु का नाम आपसे एग्जाम में पूछा गया था कि मुसलमानों के अनुसार कबीरदास के गुरु कौन है, तो कौन है मेरे प्यारे दोस्तों, फकीर शेख तकी है। कौन है, फकीर शेख तकी इनके गुरु हैं।
अगर आपसे पूछा जाए मेरे प्यारे दोस्तों कि इनके जो है गुरु वैसे कौन है, तो रामानंद इनके गुरु हैं। तो कबीरदास से ऐसे प्रश्न पूछेगा, जीवन परिचय संबंधित इनके प्रश्न पूछा जाता रहा है। इनकी मृत्यु कब हुई थी? 1518 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो कहीं ना कहीं पे आपको कबीरदास के जीवन परिचय को पढ़ लेना है, उसके बाद में इनकी रचनाओं को पढ़ लेना है। और रचनाओं में आपका जो है, जो इनकी रचना बीजक है, वहाँ से लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। बीजक के तीन भाग होते हैं, आपसे पूछेगा बीजक के कितने भाग होते हैं ऑब्जेक्टिव वालों, तो आप बड़े ही आसानी से बताएंगे कि बीजक के तीन भाग होते हैं। पहला कौन? पहला है आपका साखी, दूसरा शब्द और तीसरा रमैनी। और जो साखी होता है इसको हम साक्षी के नाम से जानते हैं, और जो शब्द होता है मेरे प्यारे दोस्तों इसको शब्द हम कहते हैं। पूछेगा कि सा जो कबीरदास की जो साखी है, साखी का अर्थ क्या? साखी का अर्थ है शब्द। साखी का अर्थ क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों? साक्षी। और जो है शब्द का अर्थ क्या होता है? शब्द। और रामायणी का अर्थ होता है रामायण। तो इन तीनों से लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इन सभी प्रश्नों को आपको ऑब्जेक्टिव वालों ध्यान देना है। इसी प्रकार से ऑब्जेक्टिव वालों में आपसे इनके जन्म और मरण से लेकर के प्रश्न पूछा जाएगा। कबीरदास का जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई, इनके गुरु कौन थे, मुसलमानों के अनुसार इनके गुरु कौन थे, ऐसे आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछेगा। लगभग 10 से 12 प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव में। इनकी रचनाओं से प्रश्न पूछेगा इसी प्रकार से। उसके बाद मेरे प्यारे दोस्तों जो आपके रिटर्न वाले हैं, लिखित वाले हैं, उनको इनके साहित्यिक परिचय के बारे में जानना होगा। हालांकि जिनसे ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा उनको भी यहाँ पर साहित्यिक परिचय पढ़ना होगा, क्योंकि साहित्यिक परिचय से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछेगा। लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका जीवन परिचय और रचनाएं होती हैं ऑब्जेक्टिव में। ओके, तो साहित्यिक परिचय में और उसके अंदर साथ ही साथ इनकी भाषा कैसी रही है, सधुक्कड़ी, तो ऐसे आपसे प्रश्न पूछेगा भाषा सधुक्कड़ी पंचमेल खिचड़ी रही है, उसको कबीरदास का रहस्यवाद क्या है उसको बारे में, साथ ही साथ जो है कबीरदास के जो है सामाजिक विचार और धार्मिक विचार से रिलेटेड प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं लिखित फॉर्म वालों। तो कहीं ना कहीं पे आपको कबीरदास का रहस्यवाद पढ़ना है, सामाजिक एवं धार्मिक जो है इनके जो है विचारों को पढ़ लेना है, उसके बाद में इनके साहित्यिक परिचय और भाषा शैली के बारे में इनके पढ़ लेना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये थे आपके कबीरदास से कुछ रिलेटेड जो कि इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक थे, जो कि आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं और लगातार पूछे भी जा रहे हैं। अब दूसरा टॉपिक आता है आपका मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी से किस प्रकार से प्रश्न पूछेगा इसको भी ध्यान रखेंगे। तो मलिक मोहम्मद जायसी मेरे प्यारे दोस्तों एक प्रकार से समझिए पहले ये प्रेमाख्यानक काव्यधारा या काव्य परंपरा के एक कवि है मेरे प्यारे दोस्तों। और प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के कवि होते हुए साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों मलिक मोहम्मद जायसी कहीं ना कहीं पे या हिंदी में रचनाएं लिखते थे। और ये सबसे मज़ेदार बात यह है कि यह अवधी भाषा में रचनाएँ लिखते थे। अवधी भाषा में नागमती का वियोग वर्णन में आपने पढ़ा होगा इंटर में बारह मासा कि तपै लागब जेठ जेठ अषाढ़ी सुआ काल होए लेगा पीयू, इस प्रकार से कुछ नागमती का वियोग वर्णन लिखा गया है। तो उसको कहीं ना कहीं पे आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। और इस कभी भी किसी भी जीवन मतलब जो है जीव आप जो कवि के बारे में पढ़ें तो उसके जीवन परिचय और उसकी रचनाओं के बारे में ज़रूर पढ़ें, क्योंकि अगर ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछा जाएगा तो जीवन परिचय मतलब उनका जन्म मरण, उनके माता पिता का नाम, उनके गुरु का नाम या इसी प्रकार से ऐसे प्रश्न पूछेगा। रचनाओं से रिलेटेड मेरे प्यारे दोस्तों इनकी रचनाएं कौन कौन सी, अखरावट, पद्मावत, आखिरी कलाम, ये सारी रचनाओं से इनसे प्रश्न पूछेगा, तो आपको इसको देख लेना है। वैसे जायसी जी के जन्म के संबंध में मेरे प्यारे दोस्तों बहुत ज़्यादा मतभेद है।
मलिक मोहम्मद जायसी के जन्म में बहुत ज़्यादा मतभेद है, जैसे कि कुछ विद्वान इनका जन्म चौदह सौ तिरानवे मानते हैं तो कुछ इनका जन्म चौदह सौ तिरसठ मानते हैं, कुछ मेरे प्यारे दोस्तों पंद्रह सौ ईस्वी मानते हैं और कुछ पंद्रह सौ बीस ईस्वी और कुछ मेरे प्यारे दोस्तों चौदह सौ सतहत्तर ईस्वी इनका जन्म मानते हैं। तो विद्वानों में मतभेद है, चूँकि मलिक मोहम्मद जायसी के बारे में जायस नगर मोर स्थान उन्होंने अपनी जो है अपने संबंध में व्यक्ति जो है विचार भी दिए हैं, तो कहीं ना कहीं मेरे प्यारे दोस्तों इनमें बहुत ज़्यादा मतभेद है। तो हो सकता है मलिक मोहम्मद जायसी से जन्म से संबंधित प्रश्न नहीं पूछेगा आपसे, मृत्यु से संबंधित प्रश्न आपका इनका जो है तय है पूछा जाएगा। और मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में, ध्यान रखेंगे। तो इनका मृत्यु से लगातार प्रश्न बन रहा है तो इनको ध्यान रखेंगे, चूंकि इनके जन्म में मतभेद है। या तो पूछेगा कि जो है इनके अनुसार फलाने के अनुसार, लेकिन वैसा नहीं पूछेगा, क्योंकि आप बड़े एग्जाम नहीं दे रहे। जब आप बड़े एग्जाम्स देते हैं यूजीसी नेट वगैरह, तब आपसे हो सकता है ऐसे पूछे इन आलोचक के अनुसार मलिक मोहम्मद जायसी जी ने, मतलब कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने मलिक मोहम्मद जायसी जी का जो है जन्म कब माना, या फिर आचार्य शुक्ला जी ने, डॉक्टर नगेंद्र ने कैसा माना है, उसको आपसे ज़्यादा ऊंचे लेवल में पूछा जाएगा। तो आपको मलिक मोहम्मद जायसी का जीवन परिचय पढ़ लेना है और उनकी रचनाओं को पढ़ लेना। आखिरी कलाम हो गया, पद्मावत हो गया, अखरावट हो गया, इन सभी को आपको देख लेना कि हाँ इनकी रचनाएं हैं। इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों इनकी अलंकार विधान, तो मलिक मोहम्मद जायसी जी के अलंकार विधान पे इनकी छंद योजना कैसी थी, सात चौपाइयों के बाद एक दोहा तथा आपसे पूछेगा कि पद्मावत जो कि आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, पद्मावत का एक खंड बारह मासा, तो उसमें मेरे प्यारे दोस्तों पद्मावत का एक खंड संकलित है, तो उनमें जो है किस प्रकार से पद्मावत में कितने चौपाइयों के बाद एक दोहा आया, ऑब्जेक्टिव वालों पर से पूछता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों सात चौपाइयों के बाद एक दोहा आता है, इनमें ध्यान रखेंगे। और किस अवधि का प्रयोग किया गया, मलिक मोहम्मद जायसी की भाषा क्या है, अवधि है, और इनमें किस भाषा कैसी अवधि है, तो ठेठ अवधि का प्रयोग किया गया है। इनका अलंकार विधान आपको बताना है, साथ ही साथ प्रकृति चित्रण भी इनका बताना, चूंकि यह प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के थे और प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा में मेरे प्यारे दोस्तों कुतुबर, मंझन, शेख निसार, जायसी, ये सभी कहीं ना कहीं पे इनका प्रकृति निरूपण इन्होंने किया है। जैसे कि मान लेते हैं जो है शेख निसार जी को ही ले लीजिए, तो नीर घटा उमड़ी घटा चखा ना हम चखनीर, और नैना खेत सींचे सदा घट घट रहा शरीर, इसी प्रकार से ये लोग लिखते थे। तो कहीं ना कहीं पे अलंकार और प्रकृति चित्रण भी नारी को प्रकृति से जोड़ करके बताते थे, या इसी प्रकार से और भी चीज़ें होती रहती थी। तो कहीं ना कहीं पे या इसका फुल फॉर्म मतलब कि जो प्रकृति का चित्रण, प्रकृति का मानवीकरण हुआ है वह छायावाद में आपको पूर्ण रूप से दिखाई पड़ेगा, लेकिन कुछ मात्रा में जायसी जी में यह कला विद्यमान थी, तो इसके बारे में आपसे पूछेगा। लिखित वालों आपसे कभी कभी प्रश्न पूछेगा कि जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी का जीवन परिचय देते हुए उनके प्रकृति चित्रण का निरूपण कीजिए। आपसे प्रश्न पूछेगा मेरे प्यारे दोस्तों कि मलिक मोहम्मद जायसी जी की रचनाओं को बताते हुए उनका मतलब अलंकार निरूपण कीजिए, उनकी रचनाओं का अलंकार निरूपण, या उनकी रचनाओं में कौन कौन से अलंकार विद्यमान है, सा उदाहरण जो है व्याख्या कीजिए, कुछ ऐसे प्रश्न पूछेगा। तो यहाँ से आपको इनकी क्या पढ़ लेना, सूरदा मतलब कि मलिक मोहम्मद जायसी में जीवन परिचय, रचनाएं, अलंकार विधान उनका और प्रकृति चित्रण।
मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ओके, ध्यान रखेंगे। आगे हैं आपके मेरे प्यारे दोस्तों सूरदास। सूरदास जी का आपको क्या पढ़ना है, जीवन परिचय पढ़ना है, रचनाएं उनकी पढ़नी है और भक्ति भावना उनकी पढ़नी है। वात्सल सम्राट क्यों कहे जाते थे इसको पढ़ना, रस योजना इनकी पढ़नी है और भाषा शैली पढ़ लेनी है। अब मेरे प्यारे दोस्त सूरदास जी का जो जन्म हुआ था, सूरदास जी का जन्म मेरे प्यारे दोस्तों हुआ था आपका 1478 ईस्वी में। कब हुआ था मेरे प्यारे दोस्तों? 1478 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। और 1478 ईस्वी में जन्म होने के साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों 1584 ईस्वी में जो है इनकी क्या हुई थी, मृत्यु हुई थी। ध्यान रखेंगे तो सूरदास जी के संबंधित जो है रचनाएं पूछी जाती हैं, सूर सागर, सूर सारावली, साहित्य लहरी, इस प्रकार से सूरदास जी की फेमस रचनाएं जो लगातार एग्जाम में ऑब्जेक्टिव वालों पूछी जा रही है, सूरदास जी के जन्म से संबंधित और मृत्यु से संबंधित। हाँ, यहाँ पर ध्यान रखें कबीरदास जी के संबंधित भी प्रश्न आपसे पूछेगा कि जो है इनके माता पिता का क्या नाम था, तो इनके माता पिता जुलाहे थे। तो जीवन परिचय पढ़ लेंगे, उसी में सब आ जाएगा। नीरू नीमा जो है, नीमा इनकी माता का नाम था, नीरू इनके पिता का नाम था। इसी मतलब कि मानक पिता थे, वास्तविक रूप से नहीं थे, इनको ये मिले थे उनको जो है नीरू और नीमा को, जुलाहे को। और इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों इनके पुत्र हुए थे कमाल और पुत्र और पुत्री कमाल और कमाली हुए थे, और इनकी पत्नी का नाम लोई था। तो यहाँ से भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, ओके, ध्यान रखेंगे। सूरदास से भी ऐसे प्रश्न पूछेगा आपसे, इनके गुरु का क्या नाम क्या, क्या था मेरे प्यारे दोस्तों, वल्लभाचार्य था। अष्टछाप के या मे-, मेरे प्यारे दोस्तों अष्टछाप के सबसे, एक प्रकार सबसे बड़े कवि या फिर सबसे प्र-, प्रमुख कवि के रूप में आते हैं अष्टछाप में। और मेरे प्यारे दोस्तों साथ ही साथ जो है अष्टछाप को इसने बनाया था, पुष्टिमार्ग का जहाज इनको कहा जाता है। सूरदास जी को हम क्या कहते हैं, वात्सल सम्राट के नाम से भी जानते हैं। तो कहीं ना कहीं पे ये सारे मुद्दे इनसे पूछे जाते रहे एग्जाम में। तो ऑब्जेक्टिव वालों यह प्रश्न आपको ध्यान रखना होगा। रचनाएं, जीवन परिचय, भक्ति भावना इनकी पढ़ लेने की, इनकी भाव आपसे पूछेगा कि सूरदास की भक्ति भावना कैसी ऑब्जेक्टिव वालों, तो कैसी है इनकी भक्ति भावना, तो इनकी भक्ति भावना मेरे प्यारे दोस्तों है कैसी, आ, इनकी भक्ति भावना दास से भ-, सॉरी, इनकी भक्ति भावना शाक्य भक्ति। और जबकि तुलसीदास की भक्ति भावना के बारे में पूछेगा तो इनकी भक्ति कैसी, इनकी है मेरे प्यारे दोस्तों दास से भक्ति तुलसीदास की, और सूरदास की शाक्य भक्ति है। चूँकि यह इनको एक प्रकार से, अ, लिखित वालों आपसे प्रश्न पूछेगा कि सूरदास को वात्सल सम्राट क्यों कहा जाता है, इस कथन की पुष्टि करिए, या फिर सूरदास जी का जीवन परिचय देते हुए उनकी रस योजना क-, को जो है एक प्रकार से उदाहरण सहित व्याख्यात कीजिए या फिर प्रमाणित कीजिए, या सूरदास जी की भाषा शैली, शैली कैसी है और भाषा शैली के माध्यम से उनकी दो तीन रचनाओं के उदाहरण जो है सुस्पष्ट कीजिए। कुछ इस प्रकार से प्रश्न पूछेगा इनसे, तो ऐसे आपको यहाँ पर ध्यान देना है। तो भाषा शैली इनकी देख लेनी कैसी है, वैसे ब्रज भाषा में रचनाएं करते थे। और मेरे प्यारे दोस्तों इनकी शैली में विनय के पद, मतलब कि विनय के पद लिखा करते थे या, ठीक है, जैसे कि जो है आप देख सकते हैं कि आ, इनकी अगर मैं बताना चाहूँ तो कहा तकत परदेसी की बात, निस दिन बरसत नयन हमारे, या इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों जो है आप बता सकते हैं कि निस दिन बरसत नयन हमारे और कंचु मतलब कंचुक पट सूखत नहीं कबहूँ और बिच बहत पनारे, इस प्रकार से इनकी रचनाएं हैं कुछ मतलब कि जो है या फिर जो है आप इनके संबंध में जो है वल्लभाचार्य के पुत्र थे, उनका नाम था विट्ठलनाथ, और उन्होंने विट्ठलनाथ ने अष्ट छाप का एक संग्रह किया था, उसके प्रमुख कवि थे। तो इस प्रकार से प्रश्न इनसे बनते रहे हैं। तो इनको वात्सल सम्राट, मतलब आपसे पूछेगा वात्सल सम्राट किस कवि को कहा जाता है, सूरदास को, ऑब्जेक्टिव वालों। तो ऐसे आपको यहाँ पर सूरदास से संबंधित सारी बातों को पढ़ लेना है। इसी प्रकार से आगे है आपका चौथा महत्वपूर्ण पॉइंट जो है कि तुलसीदास। तुलसीदास जी से भी इसी प्रकार से प्रश्न पूछेगा। तुलसीदास जी का जीवन परिचय आपको पढ़ना है, रचनाएं पढ़ लेनी है, अलंकार योजना पढ़ना है। और तुलसीदास में ने सम-, समन्वय की भावना बहुत अच्छी थी, यह समन्वयात्मक कवि कहे जाते हैं। तुलसीदास को हिंदी का जातीय कवि कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, भाषा शैली इनकी कैसी थी। तुलसीदास एक प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों नारी विरोधी कवि कभी कभी इनको बोल दिया जाता है, तो क्यों कहा जाता है, क्या तुलसीदास एक नारी विरोधी कवि हैं, इसके बारे में व्याख्या कीजिए। तो बिल्कुल भी नहीं, नारी विरोधी ना है ना तो तुलसीदास जी मेरे प्यारे दोस्तों जो है हिंदी मतलब कि कहा जाता है जातीय कवि, लेकिन उसको लोग समझ नहीं पाते। तुलसीदास हिंदी के जातीय कवि हैं, किसके हैं, हिंदी के जातीय कवि हैं, ना कि मेरे प्यारे दोस्तों समाज के जातीय कवि हैं। तो ध्यान रखेंगे इस बात को, तुलसीदास जो है हिंदी के जातीय कवि हैं, ना कि समाज के जातीय कवि हैं। तो तुलसीदास जी से ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तुलसीदास जी का जन्म मेरे प्यारे दोस्तों, इनके जन्म में तीन प्रकार के जन्म जो है बताए गए हैं। तुलसीदास जी के जन्म के संबंध में मेरे प्यारे दोस्तों, एक जिनका जन्म जो हुआ था कहीं ना कहीं पे तुलसीदास जी के जन्म के संबंधित जो है इनका चौदह सत्तानवे में एक जन्म हुआ था, पंद्रह सौ छब्बीस और पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में इनका जन्म माना जाता है। किसका, तुलसीदास जी का। ओके, तो ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, तुलसीदास जी के जन्म कुछ इस प्रकार से हैं। इसी प्रकार से मृत्यु अगर के मृत्यु के संबंध में अगर हम बात करें तो तुलसीदास जी की मृत्यु जो हुई थी सोलह सौ तेईस, सोलह, सोलह सौ तेईस ईस्वी के आसपास हुई थी। तो कहीं ना कहीं पे आप समझ सकते हैं, तो इनके जन्म से संबंधित जो है प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। इनके जन्म से संबंधित प्रश्न आपके तुलसीदास जी के संबंधित जन्म पूछे जाते हैं प्रश्न, तो इसको आपको प्रश्न याद ध्यान में रखना है। ओके, और यहाँ पर मेरे प्यारे दोस्तों या एक बात यहाँ पर यह जान लेनी अति आवश्यक होगी आपको कि तुलसीदास जी ने अलंकार जो है बहुत अच्छे तरीके से लिखा है, और एक अलंकार यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण इनमें आ जाता है रूपक। तो कभी-कभी आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि रूपकों के बादशाह किसे कहा जाता है, तो रूपकों के बादशाह किसको कहा जाता है, तुलसीदास जी को रूपकों का बादशाह कहा जाता है। तुलसीदास जी को क्या कहा जाता है, रूपकों का बादशाह कहा जाता है। तुलसीदास जी का जो जन्म हुआ था कब हुआ था हमने बता दिया, पंद्रह सौ बत्तीस, सोलह सौ तेईस, ये सब इंपॉर्टेंट है। ओके, ध्यान रखेंगे इतनी बात। तो तुलसीदास जी से कुछ इस प्रकार से प्रश्न पूछेगा, रूपकों के बादशाह कहे जाते हैं। तो आपसे लिखित वालों पर प्रश्न पूछेगा कि तुलसीदास जी का जीवन परिचय देते हुए उनकी अलंकार योजना का निरूपण कीजिए, या फिर तुलसीदास जी समन्वय भावना के कवि हैं, समन्वयात्मक कवि हैं, इस कथन की पुष्टि कीजिए। तुलसीदास जी एक प्रकार से हिंदी के जातीय कवि हैं, इस कथन की पुष्टि कीजिए। तुलसीदास जी की भाषा शैली बताते हुए उनकी रचनाओं पर प्रकाश डालिए। कुछ इस प्रकार से इनसे प्रश्न पूछेगा। तो इन सभी प्रश्नों को आपको ध्यान में रखना है। तो क्या क्या पढ़ना, जीवन परिचय, रचनाएं, अलंकार योजना, समन्वय भावना और भाषा शैली इनकी पढ़ लेनी है मेरे प्यारे दोस्तों तुलसीदास की। ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं अगला आपका है बिहारी लाल। और बिहारी से मेरे प्यारे दोस्तों प्रश्न आपसे जो है इनके जीवन परिचय और रचनाओं को तो पढ़ना ही है, सभी के जीवन परिचय और रचनाओं को ऑब्जेक्टिव बोलो, आपका जीवन परिचय और रचनाएं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
इसी के साथ ही साथ ये जो मैं अदर बता रहा हूँ ये लिखित वालों के लिए है और आपके लिए भी है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका जीवन परिचय और रचनाएं होती हैं। ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, अगर इनको पढ़ लेंगे बहुत अधिक नंबर मतलब आपके लगभग श्योर हो जाते हैं। तो बिहारी लाल मेरे प्यारे दोस्तों एक प्रकार से कैसे कवि हैं। बिहारी लाल को मेरे प्यारे दोस्तों कहा क्या जाता है, बिहारी लाल को गागर में सागर भरने का काम मतलब दिया जाता है कि गागर में सागर भरने का काम इन्होंने किया है। कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलल लजियात, भरे भुवन में करत है नैनन ही सौ बात। इसी प्रकार से अन्य दोहे के एक दोहे का अगर व्याख्या करने बैठे तो लगभग तीन तीन प्रकार के अर्थ निकलते हैं एक एक दोहे के इनके। तो कहीं ना कहीं बिहारी लाल के जीवन परिचय के बारे में आपको पढ़ना है। इनका जन्म जो हुआ था 1603 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु जो हुई थी मेरे प्यारे दोस्तों, इनकी मृत्यु जो है लगभग आपकी जो है हुई थी सोलह सौ तिरसठ ईस्वी के आसपास। मेरे प्यारे दोस्तों इनका जन्म जो हुआ था ग्वालियर बसवा गोविंदपुर के में हुआ था, जो है ग्वालियर के आसपास है। तो कहीं ना कहीं मेरे प्यारे दोस्तों बिहारी का जीवन परिचय आपको पढ़ना है, इनकी रचनाओं को पढ़ लेना है। रचनाओं में इनकी एक ही रचनाएं हैं, रचनाएं लिखना ना उचित ना होगा, लेकिन रचनाएं इनकी जो है मेरे प्यारे दोस्तों रचना में इनकी एक ही रचना है बिहारी सतसई। श्रृंगार निरूपण पढ़ना है बिहारी का, ओके। उसके बाद में जो है बिहारी किस कवि के कवि हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बिहारी किस काल के कवि हैं तो रीति काल के कवि हैं। और रीति काल में भी तीन शाखा है, रीति जो है मुक्त और रीतिबद्ध और रीति सिद्ध। तो बिहारी जो है वह रीति सिद्ध काव्यधारा काव्य परंपरा के हैं, इस बात को भी ध्यान रखें। बिहारी किसके हैं भैया, बिहारी रीति सिद्ध के हैं। उसके बाद में जो आपके जो है मेरे प्यारे दोस्तों घनानंद है वह रीति मुक्त के हैं। केशवदास भूषण ये सब जो हैं ये किसके हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तो केशवदास और भूषण ये किसके हैं, तो केशवदास और भूषण मेरे प्यारे दोस्तों यह रीतिबद्ध काव्यधारा के हैं, ओके। चले आगे देखते हैं बिहारी के जीवन परिचय, रचनाएं, श्रृंगार निरूपण, भक्ति एवं नीति, अलंकार योजना इनकी कैसी रही है बिहारी की, इसके बारे में सौंदर्य चेतना से रिलेटेड प्रश्न पूछा जा रहा है। आपसे एग्जाम में ऐसे पूछेगा, चाहे इनके भक्ति भाव भक्ति एवं नीति के दोहे इन्होंने लिखे बिहारी से, तो ऐसे पूछेगा कि भक्ति जो है बिहारी जी के दोहे कैसे, भक्त किस पर आधारित है, भक्ति और नीति पर आधारित हैं। इसी प्रकार से आपसे प्रश्न पूछेगा बिहारी का जन्म कब हुआ था, उनकी रचनाएं कौन, मतलब रचना कौन सी है, मात्र एक रचना। और ऐसे प्रश्न पूछेगा अलंकार योजना को लेकर के इनकी अलंकार योजना कैसी थी, भाषा कैसी थी, शैली कैसी थी, तो ब्रजभाषा में रचनाएं किया करते थे। ये सारी चीज़ें आपको बतानी, बड़े आसानी से इसको पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं घनानंद। घनानंद मेरे प्यारे दोस्तों, घनानंद से भी एग्जाम में आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। घनानंद का जो जन्म हुआ था आपका सोलह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, मृत्यु इन, इनकी हुई थी सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। तो कहीं ना कहीं मेरे प्यारे दोस्तों घनानंद से प्रश्न आपके जो है जीवन परिचय को लेकर के प्रश्न पूछा जाता है। घनानंद की जो है रचनाओं को लेकर के प्रश्न पूछा जाता है। घनानंद को प्रेम का पीर कवि कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। घनानंद को क्या कहा जाता है, प्रेम के पीर कवि कहा जाता है। कबीरदास को वाणी का डिक्टेटर कहा जाता है। मलिक मोहम्मद जायसी को मेरे प्यारे दोस्तों एक प्रकार से अगर हम कहना चाहें तो प्रेमाख्यानक कवि कह सकते हैं। सूरदास को वात्सल सम्राट कहा जाता है। तुलसीदास जी को रूपकों का बादशाह कहा जाता है। बिहारी को गागर में सागर भरने का काम कहा जाता है, मतलब गागर में सागर भरने वाले। घनानंद को मेरे प्यारे दोस्तों प्रेम का पीर कवि कहा जाता है। केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। और भूषण को मेरे प्यारे दोस्तों ओज, ओज कवि नहीं, ओज कवि तो रामधारी सिंह दिनकर हैं, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों भूषण को हम एक प्रकार से क्या कह सकते हैं, योद्धा। कौन सा कवि जो था वो योद्धा था, या फिर एक प्रकार से कवि भी था और योद्धा भी था, तो भूषण ऐसे में आते हैं, ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। ओके, अकबर के नवरत्नों में से एक कौन थे? रहीम दास थे। तो ऐसे प्रश्न आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछता रहता है लगातार एग्जाम में, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पर समझने का प्रयास यह करेंगे आप लोग कि घनानंद जी का जीवन परिचय आपको पढ़ना है, रचनाएं पढ़ लेनी है उनकी, और उसके अंदर उनको प्रेम का पीर क्यों कहा जाता है, सुजा इनकी जो है इनकी जो प्रेमिका थी उनका क्या नाम था, जो है बेस्या थी उनका नाम था सुजान, इनसे प्रश्न पूछा जाता है। इनकी रचनाओं में वो सारी चीज़ें हो जाएगी और उनकी भक्ति भावना कैसी थी और या कि, किस संप्रदाय के थे, तो निम्बार्क संप्रदाय से पूछा जाता है कि घनानंद की शिक्षा दीक्षा कहाँ पर हुई थी, निम्बार्क संप्रदाय में इन्होंने शिक्षा दीक्षा ली थी और निम्बार्क निम्बार्क संप्रदाय में होते हुए भी इन्होंने जो है सुजान नामक वैश्या से प्रेम किया था, यह बात ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मेरे प्यारे दोस्तों ये चीज़ें आपको पढ़ लेनी है घनानंद संबंधित। उसके बाद में आपके आते हैं केशवदास कठिन काव्य के प्रेत। रामचंद्रिका को मेरे प्यारे दोस्तों जो इनकी एक रचना है रामचंद्रिका केशवदास की, उस रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा जाता है। ऑब्जेक्टिव में ऐसे प्रश्न पूछता है कि छंदों का अजायब घर किस रचना को कहा जाता है, तो केशवदास के द्वारा रचित जो रामचंद्रिका है इस रचना को हम छंदों का अजायब घर कहते हैं। केशवदास का जीवन परिचय पढ़ लेना है, उनकी रचनाएं पढ़ लेनी, संवाद योजना पढ़ लेना, कठिन काव्य का प्रेत इनको क्यों कहा जाता है इसको पढ़ लेना है। केशवदास का जन्म 1555 ईस्वी में हुआ था, मृत्यु 1618 ईस्वी में इनकी हुई थी। इसको भी आपको ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना और केशवदास से संबंधित और भी मुद्दों को पढ़ लेना, साहित्यिक परिचय भी थोड़ा बहुत देख लेंगे। आपसे लिखित द्वारा प्रश्न पूछे गए इनसे कि जो है केशवदास का जीवन परिचय बताते हुए उनकी संवाद योजना पर प्रकाश डालिए, या केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत क्यों कहा जाता है इस कथन की पुष्टि करिए, या केशवदास का जीवन परिचय देते हुए उनकी दो तीन रचनाओं के नाम लिखिए। कुछ इस प्रकार से प्रश्न पूछेगा। ओके, ध्यान रखेंगे इतनी बात। आगे देखते हैं आठवां नंबर प्रश्न है आपका भूषण। भूषण को जो है महाकवि कहा जाता है, तो आपसे पूछेगा कि महाकवि की उपाधि किसको मिली है, भूषण को मिली है। भूषण एक प्रकार से योद्धा भी थे मेरे प्यारे दोस्तों, तो पूछेगा कौन से कवि ऐसे थे जिनमें इनमें से कौन से कवि योद्धा हैं, तो भूषण जो है वह योद्धा है। और लिखित वालों आपसे प्रश्न पूछेगा कि जो है भूषण वीर रस के अनूठे कवि हैं, इस कथन की पुष्टि करिए। भूषण को कहाँ तक मतलब राष्ट्रीय कवि कहना कहाँ तक उचित है, ऐसे प्रश्न पूछा जाता है। तो भूषण के संबंध में राष्ट्रीय कवि और वीर रस के अनूठे कवि, इन, इनसे मतलब रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछेगा एग्जाम में लिखित वालों कि भूषण जी की रचनाओं को मतलब जीवन परिचय बताते हुए उनकी रचनाओं पर प्रकाश डालिए, या फिर भूषण जी वीर रस के अनूठे कवि है इस कथन की पुष्टि करिए, या भूषण जो है भूषण को राष्ट्रीय कवि कहना कहाँ तक उचित होगा, या प्रश्न आपसे पूछा जाता है। भूषण की रचनाओं और उनके जीवन से संबंधित जो जितने भी मुद्दे हैं उनको पढ़ लेंगे, वहाँ से ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न बनते रहते हैं। ओके, तो इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों आपका आता है रहीम दास। वैसे भूषण का जन्म 1613 ईस्वी में हुआ था, मृत्यु पंद्रह सौ सॉरी सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी में हुई थी। ओके, ध्यान रखेंगे। रहीम दास जी उसके बाद में आते हैं रहीम दास मेरे प्यारे दोस्तों, इनका पूरा नाम था अब्दुल रहीम खान खाना और ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। इनके पिता का नाम बैरम खान था और बैरम खान मेरे प्यारे दोस्तों अकबर के एक प्रकार से वो बाबर के जो है सॉरी हुमायूं के शासनकाल में थे और हुमायूं का जो है संरक्षक थे। और बाद में जब हुमायूं की मृत्यु हो जाती है तो अकबर आते हैं, ध्यान रखेंगे। तो अकबर के नवरत्नों में से एक जो है रहीम दास को बनाया था, चूँकि यह बैरम खान के पुत्र थे। और जब अकबर नौ साल के थे, हेमू सिंह की जो है पानीपत का द्वितीय युद्ध था हेमू सिंह और अकबर के बीच में, तो कहने के बैरम खान ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इसलिए अकबर के नवरत्नों में से एक जो है रहीम दास को बनाया गया। और रहीम दास काबिलियत भी थी इनके अंदर, ध्यान रखेंगे। रहीम दास जी का जीवन परिचय आपको पढ़ना है, रचनाएं पढ़ लेनी है इनकी। और बरवे पूछा जाएगा कि बरवे छंद के जो है एक प्रकार से जनक कौन है, बरवे छंद किसने जो है जो है उद्घाटित किया, बनाया, तो रहीम दास बरवे छंद के प्रणेता हैं, बरवे छंद को इन्होंने बनाया है। तो ये पूछा जाता है कि रहीम दास जी का जीवन परिचय बताते हुए उनकी रचनाओं पर प्रकाश डालिए, या फिर रहीम दास जी एक प्रकार से का बरवे नायिका भेद का वर्णन कीजिए, रहीम के बरवे नायिका भेद का वर्णन कीजिए, कुछ इस प्रकार से इनसे प्रश्न पूछता है, तो इसको आप लोग पढ़ लेंगे, इनका जीवन परिचय, रचनाएं और बरवे नायिका भेद इनका जो है इसको पढ़ लेना है। उसके बाद मेरे प्यारे दोस्तों अब यहाँ पर कवि समाप्त हो जाते हैं, और भी जो कवि आपके पाठ्यक्रम में होंगे तो उनको पढ़ लीजिएगा इसी प्रकार से, तो उनके जीवन परिचय और रचनाओं को पढ़ लीजिएगा। अगला है आपका भक्ति काल। भक्ति काल को लेकर के प्रश्न भी पूछा आता है। भक्ति काल मेरे प्यारे दोस्तों इससे संबंधित हमने वीडियो बना रखा है, उसको देख लेंगे, इसमें क्लियर हो जाएगा सारे मुद्दे। और हालांकि जो है कबीर, मलिक मोहम्मद जैसे सूर, तुलसी, बिहारी, घनानंद, केशव, भूषण, रहीम, इन सभी से संबंधित वीडियो आपके चैनल पर उपलब्ध है, तो इसको भी देख लीजिएगा आप लोग। भक्ति काल मेरे प्यारे दोस्तों, भक्ति काल जो है एक प्रकार से क्या है, आपसे प्रश्न पूछा कि भक्ति काल जो है किसके किसकी देन है, आप भक्ति काल की विशेषताओं को बताइए, या भक्ति काल में कितनी जो है शाखाएं रही हैं उसके बारे में बताइए, ऐसे प्रश्न पूछेगा। तो भक्ति काल को आप बता, बता सकते हैं कि जो है भक्ति काल को हम दो भागों में बांटते हैं, एक तो ज्ञानाश्रयी और एक प्रेमा, सॉरी एक बार बता सकते हैं आपका सगुण भक्ति शाखा और निर्गुण भक्ति शाखा। निर्गुण भक्ति शाखा में आपका दो जो है पार्ट होता है, एक तो मेरे प्यारे दोस्तों निर्गुण में क्या होता है, एक जो है पहले आपका जो है ज्ञानाश्रयी आता है, उसके बाद में प्रेमाश्रयी, उसके बाद में जब सगुण में आते हैं तो हम कृष्ण भक्ति शाखा और राम भक्ति शाखा के बारे में पढ़ते हैं, तो वहाँ की विशेषताओं के बारे में सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक इस प्रकार की विशेषताओं को पढ़ना होता है। उसके बाद में रीति काल में मेरे प्यारे दोस्तों, रीति काल में रीतिबद्ध, रीति मुक्त और रीति सिद्ध कवियों के बारे में आपको पढ़ना होता है, जो कि हमने आपको बता ही दिए। अब इसमें मेरे प्यारे दोस्तों रीतिकाल की क्या विशेषता थी, रीतिकाल में आश्रयदाताओं की प्रशंसा, बरवै नायिका भेद, या फिर मेरे प्यारे दोस्तों जो है रीति निरूपण, ये सारे मुद्दे जो होते थे इनको आपको पढ़ लेना है। तो रीतिकाल से संबंधित यह भी मुद्दा आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपके पाठ्यक्रम में प्राचीन हिंदी काव्य शामिल है तो प्राचीन हिंदी काव्य के तहत आपको आदिकाल की विशेषताओं के बारे में पढ़ना है। आदिकाल में मेरे प्यारे दोस्तों आपके जो है कुछ जो है विद्वानों के जो आपके जो है रचनाएं संकलित हैं, जैसे कि मान लेते हैं आलखंड हो गया और जो है परमाल लासो और इसी पर जगनिक वगैरह का जो रचनाएं हैं उनको पढ़ लेना, आदिकाल की विशेषताओं को पढ़ लेना हो जाएगा। ओके, इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों तेरहवां नंबर आपका है आलोचकों के जो कथन दिए गए हैं, आलोचकों के जो मत हैं इनके संबंध में, इन सभी के बारे में आपको पढ़ लेना है। एग्जाम में प्रश्न पूछा आता रहता है आलोचकों के संबंध में। इसी प्रकार से भाषा इन सभी की कैसी रही है तो उसको भी पढ़ लेना। तो हालांकि इन सभी हमने बता दिया था। चौथा टॉपिक ये इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये सारे के सारे इतने इंपॉर्टेंट नहीं जो कि यहाँ पर लिखे हुए हैं। इंपॉर्टेंट आपके केवल और केवल ये जो चीज़ें मैंने बताई ये सभी हैं। ओके, तो इन सभी को पढ़ लीजिएगा, ये भी पढ़ लीजिएगा। ओके, ध्यान रखेंगे। तो ये थे इंपॉर्टेंट चौदह टॉपिक जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण थे, इन सभी को पढ़ लेंगे, बड़ी आसानी से सारे मुद्दे आपके क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो <clears throat> समझ में आई बातें सारी, थोड़ी बातें समझ में आई, सारी बातें समझ में आ गई होंगी। चलिए, तो मेरे प्यारे दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण थे, जिसमें हमने सारे मुद्दों को समझा और जाना किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसी प्रकार से जो है और किस सब्जेक्ट की वीडियो चाहिए उनको भी कमेंट सेक्शन में लिखने का प्रयास करेंगे और मैं उन सभी सब्जेक्ट पर वीडियो बनाने का भी प्रयास करूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।